साहब 2 माई 2021 को जिस दिन बंगाल और तामिलनाडू के रिजल्ट आए उस दिन मैंने पब्लिकली इस बात की घोशना करी है कि मैं जो काम पहले करता था वो आगे नहीं करूंगा यह अलग बात है कि आप या आप मेंसे कई ऐसे वक्ती हैं जो उसको मानने के लिए तयार नहीं है एक साल मैंने समय लिया है यह सोचने के लिए कि आगे जीवन में क्या करूं और एक साल सोचने के बाद फिर से वापस बिहार आया हूँ और जो बात मैंने 2020 में कही थी मूल रहा हूँ उसी बात के प्रती अपना कमिटमेंट दिखाते हुए आपको बता रहा हूँ कि आने वाले कई साल तक आप मुझे बिहार में पोलिटिकल अक्टिविस्ट के रूप में ही देखेंगे आई पेक संस्था के तौर पर दे हैब अनुफ पीपल दे मेरा उनसे कोई डिरेक्ट रिलेशन अभी नहीं है और आगे भी नहीं है